दोस्तो आज के इस वीडियो में हम राष्टपती और उपराष्टपती से समंदित महत्पुर्ण प्रस्ण करेंगे साथ ही उससे रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट को भी देखेंगे आप लोग पूरा वीडियो को लाष्ट तक देखना और लाइक शेयर कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा साथी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे चलिए शुरू करते राष्टपती के चुनाब का निर्णे कौन करता है तो ये करता है सरवोच नियाले ये किसादार पे तो भारतिय सम्मिदान के अनुछेद से 71 में कहा गया है कि राष्टपती या उप राष्टपती के निर्वाचन से उत्पन या संसक्त सभी संकाओं और विवादों का बारन कौन करेगा तो उच्टम नियाला करेगा यानिकी सुप्रिम कोट आगे स्वतंत्र भारत के पर्थम राष्टपती कौन थे तो डॉक्टर राजेंदर परसाथ जिनका कारेकाल उन्हें सब 52,57 और उन्हें सब 57,57 तक यानिकी दो वार राष्टपती निर्वाचित होने वाले एक मात्र ब्यक्ति हैं आगे वे कौन से राष्टपती है जो दो बर लगातार अपने पत पर रहे तो राजेंदर परसाथ आगे भारत के पहले राष्टपती कौन थे तो भारत के पहले राष्टपती डॉक्टर राजेंदर परसाथ हुए आगे भारती राष्टपती के के और नराइनन कैवें राष्टपती हुए तो ये थे इगारवे राष्टपती के और नराइनन इगारवे राष्टपती थे और जबकि दसवे ब्यक्ति थे क्योंकि पर्थम राष्टपती कौन थे डॉक्टर राजेंद परसाद जिनका दो का कारकाल था, आगे भारत के दिवतिय राष्ट पती कौन थे तो यह थे एस राधा क्रिशनन जो की परथम उप राष्ट पती भी राष्ट चुके थे, जिनके बद तीसरे कारकाल के लिए приход 1962 से 1967 तक एस राधर कृष्णनन को भारत का दूसरे राष्ट पती बनाये गये थे आगे भारत के निम्र राष्ट पती निर्विरोध चुने गये यानि कि भारत के इसे कौन से राष्ट पती हुए जो निर्विरोध चुने गये तो नीलम संजीव रेड़ी 1977 में निर्विरोज चुने गए थे आगे है भारत का राष्ट पति कौन होता है तो राष्ट का मुख्या होता है और जब कि परधान वंत्री सरकार का मुख्या होता है आगे है राष्ट पति क्या होता है तो राष्ट का प्रमुक आगे जब राष्ट पती को अपने पद से स्थिपा देना हो तो वह त्याग पत्र की से सम्भोधित करता है तो उप राष्ट पती को ये प्रापधान कहाँ पर है तो संभिधान कर उच्छे 56 एक क्या के नुसार राष्ट पती उप राष्ट पती को सम्भोधित करके अपने अस्ताच्छर चाहित लेक द्वारा अपना पद त्याग कर सकता है आगे है राаш्ट मतिए अपना त्याग पत्र किसे सौबता है तो ऊपराश्ट मतिको आगे यदि राश्टमती का पद खाली है तो उसे कितनी अबदिके अंदर भरना आवस्यक होता है आगे यदि किसी कारण बस राष्टपती यवा मूप राष्टपती दोनों का पद खाली रहता है तो राष्टपती के कारे को कौन संपादित करता है यानि उसका निर्वान कौन करता है तो भारत का मुख नियादिस यानि की C, J, I आगे राष्टपति की मिर्टियों होने या इस्तीपा देने पर राष्टपति कारियाले के कारिभार का पाला नूप राष्टपति कब तक करेंगे तो अधिक्तम छे महिने की अब धित्यक और इसका बढ़ना ननुचेद 65 में बढ़नित किया गया है आगे किसी कारणवस कारिकाल के दौरान राष्टपति की मिर्टियों हो जाए तो रूप राष्टपति या दिक्तम कितने समय तक राष्टपति के पत पर रहेगा तो 6 महिने तक आगे किसी भी बीदी के लिए सर्वोच नियाले से प्रमर्स मांगने का अधिकार किसको है तो राष्टपति को यानि कि किसी भी कानून के लिए सर्वोच नियाले से प्रमर्स ले सकता है पर वो मानने के लिए बाद नहीं होता है ठीक है और राष्टपती अनुछेद 143 के तहता है सर्वोच न्याले से किसी भी से पर प्रमर्स मांग सकता है आगे किसी अनुछेद के तहता है सर्वोच न्याले से राष्टपती प्रमर्स मांग सकता है तो अनुछेद 143 के तहता है आगे है कौन सा अपात का राष्टपती द्वारा स्वयं ही घोसित कर सकता है तो ऐसा जो है कोई भी अपात कल जो नहीं है जो राष्टपती स्वयं घोसित कर सकता है ये इसके लिए मंत्री मंडल की संस्तूती होती है और ये आज भी तक का अपात कल कौन कौन सा तो 352, 356 और राष्ट्पति या कोई ब्यक्ति जो किसी कारण से राष्ट्पति के कृत के निर्वाहन के लिए न्यूक्त होता है उसको पूर्व भारत के मुखनियादित के समक्ष पद ग्रहन की गोपनेता दी जाती है आगे है राष्ट्पति को कौन सा पद दिलाता है तो भारत के मुख बारत में रच्छा संगटन का सर्वोच कमांडर होता है आगे है भारत में रच्छा संगठन का सर्वोज कमंडर कौन होता है तो राष्टपती ये अनुछे त्रेपन दो के अनुसार संग के रच्छा वलो का सर्वोज समादेश राष्टपती में नहीत होता है आगे है भायत के उपराष्टपती के रूप में कारी रत बास्तवी क्रम में कौन-कौन होता है तो सबसे पहले ये इस क्वेश्चन का नुसार पहले जाकिर हुसेन 1912-1967 फिर बीवी गीरी फिर बीडी जत्ती चहुतर से उनासी और बे आर बेंका ट्रमन 1924-1987 तक उपराष्टपती के पद पर कारे रत थे आगे है निमलिखीत में से किसे भारत का राष्टपती बनने से पहले भारत रत ने प्रसकार मिला था तो एस राधा क्रिश्नन को डॉक्टर रेसर आधा क्रिश्नन राष्टपती बनने से पूर विबर्स उने से चोगर में उन्हें भारत रत ने से सम्मानित किया जा चुका था और राष्टपती के रूप में इनका कारकल उने सो पारसट से सरसट थक था ठीक है आगे राष्टपती के निर्वाचन से संबंदित विवाद किसे संदर्वित किया जाता है तो सर्वोच नियाले को और यह अनुछे देखातर के अनुसार राष्टपती या उप राष्टपती के निर्वाचन से संबंदित विवाद का भी निश्चे उचितम नियाले दौरा किया जाता है आगे उप राष्टपती का रिक्त अस्थान क्या तो छे महीने के अंदर या परियाप्त समय में भर जाना चाहिए क्योंकि समिधान वे किसी निश्ची समय का आदेश नहीं है आगे भारत के राष्टपती को पद से कौन हटा सकता है तो संसत समिधान का नुछेद 61 का नुसार राष्टपती को समिधान का निश्ची क्रमन करने पर महाभियोग का परस्ता पारित करके संसत द्वारा हटाया जा सकता है पर हटाने से पहले 14 दिन पहले राष्टपती को इसकी 14 सदस्यों द्वारा सुचना लिखित प्रावधान किया जाता है आगे राष्टपती को हटाया जा सकता है तो महाभियोगदारा भारत के राष्टपती का चुनाव किस प्रकार का होता है तो भारत सम्मिद्धान के अनुछे चावण में प्रावधानित है कि राष्टपती का चुनाव संसत के दोनों सद्नों तथा राज विधान सवाओं के निर्वाचि सदस्यों के बिना के बने नर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है आगे राष्टपती के निर्वाचन में भाग लेने वान ले निर्वाचक मंडल में होते हैं कौन तो लोक सवा राज सवा और सभी राजियों के बिधान सवा के निर्वाचि सदस्यों मनोनित सदस नहीं सिर्फ निर्वाचे सदस आगे किसी राज में राष्टपति सासन का तात पर है कि वह राज संचालित होता है राज के राजपाल द्वारा जब भी किसी राज में संबैदानिक तंत्र भीफल हो जाता है तो अनुचे 356 कंतरगत वहाँ पर राष्टपति सासन लागो होता है और राष्टपति सासन लागो किये जाने पर उस राज के राजपाल द्वारा राज के सासन का संचालन किया जाता है आगे भारत के राष्टपती के निर्वाचन के लिए नीऊंतम निरधारी तायुक इतनी है तो 35बर, अनुछेद 58 के नुसार आगे भारत का राष्टपती सदस से कहा का, तो किसी का नहीं भारत का राष्टपती जो है आगे भारत के राश्टपती द्वारा निमलिखित में से कौन सा कारी नहीं किया जाता है तो राज्य सभा को बिगटित करना ये भारत के राश्टपती का काम नहीं है समिधान का अनुछेद 112.1 का अनुसार राष्टपती प्रतेक बित्य बजट का संसत के दोनों सदनों के समझ रखवाता है फिर अनुछेद 85 के तरगत राष्टपती संसत का सत्रावसान करता है तथा अनुछे देख सवार्ट के नतरगा तवे सकता पड़ने पर दोनों सदनों के संयुक्त बैठाक बुलाता है आगे है All India Services के सदस्यों के नियुक्ति कौन करता है तो राष्ट पती अखिल भारती सेवकों के नियुक्ति से लेकर नियंतरन तक किंद्रे सरकार द्वार किया जाता है और अथा किंद्रे सरकार अर्था भारा सरकार जिसका परदान राष्ट पती होता है उसके द्वारा ही अखिल भारती सेवकों के नियुक्ति की जाती है आगे निम्न में से किसकी निउक्ति भारत के राष्टपती द्वारा नहीं की जाती तो लोक सवा अध्याच को आगे निम्न लिखित में से किसे राष्टपती नहीं निउक्त करता है तो उप राष्टपती की निउक्ति राष्टपती नहीं करता है आगे निमलिखित में से किसको राष्टपती चूना नहीं करते तो उप राष्टपती को आगे संग लोक सिवायोक के सदस किसके द्वारा नियुक्त किया जाते हैं तो ये राष्टपती के द्वारा अनुचे 316 लाकत है आगे है राष्टपती लोक सिवा को भंग कर सकता है कब रपरधान मंत्री की सलाह पर और अनुचे 85 के अनुचा ठीके भारत के राष्टपती का चुनाप कितने बर्सों के लिए किया जाता है तो पाच वर्स के लिए समिधान का नुचे 56 के अनुचार भारत के राष्टपती का नियुक्त चुनाप पाच वर्सों के लिए किया जाता है आगे है वह निर्वाचन मंडल जो राष्टपती का चुनाप करता है कौन है तो लोकसभा और राजसभा अनुछे 66 के नुसर आगे भारत के राष्टपती के बारे में असत्त है यानि कि आप्सन है निउन्तमाई 35 वर्स कारिका लाठ वर्स ये गलत है निउन्तमाई 35 वर्स के कारिका लाठ वर्स नहीं पाज वर्स और त्याग पत्य अपने उपराष्टपती को देता सही है और राष्टपती महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है आगे भारत के राष्टपति कितनी उंतमायू कितनी है तो 35 राज्य सवा का ध्याच्छ होता है कौन तो उपराष्टपति संविधान के नुछेद 89 के नुसार भारत को उपराष्टपति राज्सवा यानिकी उस सेदन का पदेन सवापति होता है आगे है राजसवा की मीटिंग का संचालन कौन करता है तो उपराश्ट पती भारत के उपराश्ट पती बरतमान कौन है तो एम बेंकाया नाइडू आगे भारत का उप्राष्ट पती कौन तो बेंकर या नाइडू हो गए ठीक है आगे राज सभा के चेर्मेन, राज सभा के चेर्मेन कौन होते हैं? चेर्मेन का चुनाप सेयुक तो रुप से लोक सभा और राज सभा के सदस्यों द्वरा किया जाता है और ये उपराश्ट पती होते हैं आगे भारत के पर्थम उपराश्टपती कौन थे तो पर्थम उपराश्टपती डॉक्टर एस राधा कृष्णन जिनका कारिकाल 1922 से 1962 तक रहा आगे उप राश्टपती का कारिकाल होता है तो पाच वर्स और ये अनुछे 67 के अनुसार उप राश्टपती का कारिकाल पाच वर्स की अबदी तक होता है आगे राश्टपती देश के लिए वैसे है जैसे राजजपाल राज के प्रती होता है आगे राश्टपती राजपाल की नियुक्ती में किसकी सलाह लेता है तो परधान मंत्री करनुछेद 155 गनुसार राश्टपती राजपाल की नियुक्ती करता है राजपाल की न्युक्ति प्राय पाच वर्सों के लिए होती है परन्तु बार राष्ट पती के परसाद परियंत पद धारन करता है आगे भारत के राष्ट पती की मर्जी तक निमलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है तो राजपाद आगे है अभित्य बिध्यक को राष्ट पती कितनी बार लवटा सकता है तो एक बार अभित्य बिध्यक को राष्ट पती पुनर विचार के लिए एक बार लवटा सकता है प्रंतु यदि विध्यक दोनों सद्नों द्वारा पुना पारित किया जाता है तो राष्टपती को प्रस्तूत किया जाता है तो राष्टपती विध्यक परुणती को रोक नहीं सकता है यानि पुना भेजने पर राष्टपती रोक नहीं सकता है आगे निमलिखित प्रस्तावों में किसका संदर्वित संबन संगिये बजट से है तो कटावती प्रस्ता यहने कि संगिये बजट निर्मान के दरावन कटावती प्रस्ता बिभीन अनुदानों की मांगों में कटावती के लिए प्रस्तावित होते हैं जिसके अंतरगत मित ब्याइता को ध्यान में रखकर या नीतियत मामले को लेकर मांगी गई धनरासी में कटाउती की मांग की चाती है आगे भारत का पर्थम नागरी किसे का जाता है तो भारत का राष्टपती आगे भारत का राष्टपती बन्नेवला पर्थम आसमी कौन था यानि आसम से कौन थे तो फकरुद्दीन अली अमद ठीक है आगे निम्नांकित मिसकी सद्धिकारे के न्युक्ति प्रधान मंत्री की राय पर राष्टपती के द्वरा की जाती है तो भारत के मुखन आइदिस की संग लोक सेवायों के ध्यच और राज्जियों के राजपल जो के प्रधान मंत्री की राय पर न्युक्त होते हैं आगे राष्टपती पद का उमिद्वार को इन में से किसकी योगता का होना अनिवार है तो लोक सवाका समिधान के नुच्छेद 52 में राष्टपती के पद की वबस्ता दी गई है ठीक है और राष्टपती देश का समिधान परमूख होता है समिधान के नुच्छेद 58 एक गय में यवलेख है राष्टपती को लोक सवाका सदस बनने की योगता होनी चाहिए आगे उप राष्टपती को पज़ से हटाने के लिए संकल्प किसके द्वारा पेस किया जाता है तो राजसभा द्वारा उप राष्ट पती को उसके पद से राजसभा के इसे संकल्प दॉरा ड़ाए जा सकता है जिसे राज सभा के बहुमत सद्स्यों ने पारिद किया हो आगे अपनी पदाबधी समापत होने से पूर उप राष्ट पती को उसके पत से हिटाने वाला प्राधीकारी कौन है तो राजसभा आगे राश्टपती लोकसभा में किस समुदाई के बीच से दो लोग को मनोनित करता है तो एंगलो इंडियन जिसे कि आप खत्म कर दिया गया आगे भारत के राश्टपती द्वारा दो ब्यक्तियों को किसका परती निधित करने है तो लोकसभा का सदस बनने के लिए मनोनित किया जाता है तो आउंगल भारती है एंगलो इंडियन जिसे बोलते आगे राश्टपती दो सदस को मनोनित करता है तो एंगलो इंडियन को आगे है राष्टपती द्वारा कितने से 10 मनुनित किया जाते हैं तो 12 अनुछेद 83 के अनुसार आगे है राष्टपती स्वरूप की सरकार का निस्पादन निमलिखित कि देश में सर्वोत्तम है तो रुस्यूक्त राज अमेरिका यानि कि अमेरिका से राष्टपती स्वरू राज़नेक सकती. राज़नेक सकती के पास है. अपात्काल की घुशना कर सकता है. आगे सम्मिदान हिंद में कितने किस्मिकी इमर्जेंसियों की साखाएं मवजुद है तो तीन किस्मिका ठीक है पहला राष्टियापात अनुछे 352 दूसरा राजियों में राष्टपति साहसन अनुछे 356 और अनुछे 360 बितियापात जो कि अभी तक भारत में एक भी बार न न्युक्ति के द्वारा राष्टिय बहुमत दल के नेता को परधान मंत्री न्युक्ति करता है और अनुछे 75 एक उपबंधित करता कि परधान मंत्री की न्युक्ति राष्टपति राष्टपति की सला से करेगा तो दोस्तों इस तरह से राष्टपति और उपराष्टपत झाल झाल